महान गनितिग्य वश्षिष नाराएंज सिंग का गुरुवार को निधन हो गया लंबे समय से बीमार वश्षिष नाराएंज ने पटना के PMCH में अंतिम सांस ली है वो काफी समय से सीजोफ्रेनी अनाम की बीमारी से पीड़त थे वश्षिष नाराएंज सिंग की मौत के बाद पटना के PMCH प्रसाशन की पड़ी लापरवाही सामने आई है वश्षिष के निधन के बाद अस्पतार प्रबंधन द्वारा उनके परिजनों को शव ले जाने के लिए आमरेंस तक नहीं मोहया कराई गई इस महान विभूती के निधन के बाद उनके छोटे भाई बलड बैंक के बाहर शव के साथ खड़े रहे वही निधन के बाद PMCH प्रसाशन द्वारा केवल डेट सेटिफिकेट दे कर पल्ला जाड़ लिया गया इस मामले में वश्रिष नारायन के भाई ने बताया कि एम्बुलेंस वालों ने पार्थिफ शरीर भोचपुर ले जाने के लिए 5000 रुपए मांगे थे लेकिन बाद में कलेक्टर और कुछ नेता पहुँचे तो पार्थिफ शरीर को एम्बुलेंस से उनके पैत्रिक आवास भोचपुर ले जाने की फिवस्ता की गई आपको बता दें कि 74 साल के महान गणितिग वशिष्ट नारायन सिंग के निधन पर मुख्यमंतरी नितिश कुमार ने शोग चताया है पटना से न्यूज के लिए रोहित कुमार की रिपोर्ट कर प्रूण के लिए के लिए रूड़ारायर ने शोगपुर के लिए GG झाल